जय श्री कृष्ण मित्रों, मैं पुष्पेंद्र गुर्जर एक बार फिर से Discovery Classes Jaipur YouTube channel में आपका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। कैसे हो आप? मैं समझता हूं आप स्वस्थ होंगे। तो मित्रों, आज हम अध्ययन करेंगे अपवाह तंत्र, drainage system एंड बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं। इस टॉपिक के अंतर्गत अब तक दो क्लास हो चुकी हैं और आज थर्ड क्लास है। तो आज हम अध्ययन करेंगे गंगा के अपवाह तंत्र का। कल अध्ययन किया था हमने सिंधु नदी के अपवाह तंत्र, और आज आप हेडिंग लिखोगे गंगा नदी का अपवाह तंत्र। किसका अपवाह तंत्र? गंगा नदी का अपवाह तंत्र। गंगा नदी का अपवाह तंत्र, अपवाह तंत्र। तो गंगा नदी का अपवाह तंत्र के बारे में अध्ययन करेंगे। तो मित्रों, मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था कि गंगा नदी का अपवाह तंत्र, इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत किसे किसे सम्मिलित किया जाता है? तो मुख्यतः गंगा नदी को सम्मिलित किया जाता है, प्लस इसकी जो सहायक नदियां हैं उन सबको किस अपवाह तंत्र के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है? तो गंगा नदी के अपवाह तंत्र के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। जैसे चाहे यमुना नदी हो, सोन नदी हो, चाहे दामोदर नदी हो, या इसके अलावा भागीरथी, अलकनंदा, यमुनोत्री, गंगोत्री, कोसी, महानंदा, गंडक, घाघरा, ये सभी नदियां किस अपवाह तंत्र के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है? तो गंगा नदी के अपवाह तंत्र के अंतर्गत सम्मिलित की जाती है। तो सबसे पहले मित्रों आप हेडिंग लिखोगे गंगा नदी का अपवाह तंत्र आपने लिख दिया हो तो इसमें पहली नदी लिखोगे आप फर्स्ट लिख करके, एक लिख करके गंगा नदी। पहली आप हेडिंग लिखो गंगा नदी। आज हम गंगा नदी के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखो, मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले अभी इतना ही बनाएंगे, हमको इतनी ज़रूरत है। तो सबसे पहले गंगा नदी, तो गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, मैं यहां लिख देता हूं उद्गम। तो गंगा नदी का उद्गम होता है मित्रों गंगोत्री हिमनद से होता है। कौन सा हिमनद? गंगोत्री हिमनद से होता है। ये गंगोत्री हिमनद से होता है और गंगोत्री हिमनद से उद्गम होता है। जो मुख्यतः जो जल प्राप्त होता है गंगा नदी को, वो कहाँ से होता है? इस गंगोत्री हिमनद से होता है। और ये गंगोत्री हिमनद है कहाँ पर? तो उत्तराखंड में। उत्तराखंड में। तो मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ, जैसे ये है उत्तराखंड, तो यहाँ से होता है, और यहाँ मैं लिख देता हूँ कौन सा हिमनद? गंगोत्री हिमनद। गंगोत्री हिमनद और है कहाँ पर? तो उत्तराखंड में। इस उत्तराखंड में गंगोत्री हिमनद से उद्गम होता है मुख्यतः गंगा नदी का। तो मित्रों मैं आपको बताना चाहूँ कि वास्तविकता में जो गंगा नदी है तो दो नदियां निकलती हैं एक इस प्रकार से। एक नदी निकलती है जिसको हम बोलते हैं भागीरथी, भागीरथी नदी, और दूसरी नदी इधर से निकलती है जिसको बोलते हैं अलकनंदा नदी। एक भागीरथी नदी और दूसरी कौन सी है? अलकनंदा नदी। जब ये दोनों नदियां आपस में, यहां पर जगह है जिसका नाम है देवप्रयाग, ये उत्तराखंड में ही है, उत्तराखंड। इस देवप्रयाग नामक स्थान पर आकर के ये मिल जाती है दोनों नदियां। कौन सी जगह पे? इस देवप्रयाग नामक स्थान पर आपस में दोनों मिल जाती हैं। और जब दोनों मिल जाती हैं तो इनकी संयुक्त धारा अब कहलाती है, इसे कहते हैं हम कौन सी नदी? गंगा नदी। तो मैं समझता हूं मित्रों आपको याद हो गई होगी कि भागीरथी नदी और अलकनंदा नदियां, दोनों नदियां देवप्रयाग नामक स्थान पर उत्तराखंड में आपस में मिलती हैं और उसके बाद इसे किस नाम से जाना जाता है? गंगा नदी के नाम से जाना जाता है। तो मैं यहाँ इसी प्रकार से बना देता हूं, एक लिखता हूं इधर, भागीरथी और दूसरी अलकनंदा। भागीरथी अलकनंदा, ये दोनों नदियां आपस में मिलती है। इसका जगह का नाम कौन सा है? देवप्रयाग। इस देवप्रयाग नामक स्थान पर दोनों आपस में मिल जाती हैं और फिर इसकी संयुक्त धारा मैदानी भाग में प्रवेश करती है। तो मैदानी भाग, और मैदानी भाग कहाँ पर है? तो हरिद्वार के निकट, हरिद्वार के यहाँ पे मैदानी भाग में प्रवेश करती हैं। और मैदानी भाग में प्रवेश करने के बाद यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है प्रयाग। क्या नाम है जगह का? प्रयाग। और प्रयाग कहाँ पर है? तो इलाहाबाद में। इलाहाबाद, इस इलाहाबाद में प्रयाग नामक स्थान पर इसमें इधर से एक दूसरी नदी आती है जिसको अपन बोलते हैं यमुना नदी। तो यमुना नदी यहां पर आकर के मिल जाती है, इसका नाम है यमुना नदी, यमुना। और यमुना कौन सी जगह जाके मिलती है? प्रयाग नामक स्थान पर इलाहाबाद में आकर के यमुना नदी इसमें मिल जाती है। फिर गंगा नदी आगे प्रवाहित होती है और इस स्थान पर आकर के इधर से एक नदी आती है जिसका नाम है सोन नदी। कौन सी नदी? ये सोन नदी इसमें आकर के मिल जाती है। यहाँ पर जगह है सोनपुर। क्या नाम है जगह का? सोनपुर। और ये सोनपुर जगह है, ये बिहार में है। तो सोनपुर बिहार में आकर के इसमें कौन सी नदी आके मिलती है? सोन नदी आकर के मिल जाती है। ये सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से। प्रायद्वीपीय द्वीपीय पठारी प्रदेश से निकलती है। तो प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से नदी निकलती है कौन सी? ये सोन नदी। और प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से निकलने के बाद उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित होती है और सोनपुर बिहार में जाकर के किस में मिल जाती है? गंगा नदी में मिल जाती है। इसके बाद ये गंगा नदी आगे बहती है और यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है फरक्का। क्या नाम है जगह का? फरक्का। ये फरक्का नामक स्थान से फिर दक्षिण पूर्व की ओर बहना प्रारंभ कर देती है और इस फरक्का नाम से स्थान से इसको क्या है कि दो भागों में बट जाती है। एक नदी इधर की ओर आ जाती है जिसे तो हम कहते हैं हुगली नदी। किस नाम से जाना जाता है? हुगली नदी के नाम से जाना जाता है, हुगली नदी। और दूसरी इसकी जो धारा है दक्षिण पूर्व की ओर बहते हुए कहाँ चली जाती है? बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। इधर कौन सा देश है? बांग्लादेश। तो बांग्लादेश में जब प्रवेश करती है तो यहाँ इसे कहा जाता है कौन सी नदी? पद्मा नदी नाम से जाना जाता है। इसका नाम चेंज होके क्या हो जाता है? पद्मा नदी हो जाता है। जब ये बांग्लादेश में प्रवाहित होती है और बांग्लादेश में बहने के बाद इधर से दूसरी नदी आती है जिसका नाम है यहाँ से और ब्रह्मपुत्र नदी। इसका नाम क्या है? ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी। जब ये ब्रह्मपुत्र नदी आती है और ब्रह्मपुत्र यहाँ तक इसे ब्रह्मपुत्र कहा जाता है, जैसे ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम परिवर्तित होकर के इसका नाम हो जाता है जमुना। क्या हो जाता है मित्रों? जमुना नदी हो जाता है। यानी जैसे बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो गंगा नदी को तो हो जाता है पद्मा नदी और ब्रह्मपुत्र का नाम बदल के हो जाता है जमुना नदी। ये पद्मा नदी और जमुना नदी दोनों नदियां, यह एक जगह है जिसका नाम है पाबना। पाबना, और पावना के पूर्व में या पावना से पूर्व एक जगह है जिसका नाम है गोलुंडो। ये गोलुंडो के निकट इसमें आपस में दोनों मिल जाती हैं। कौन कौन सी? पद्मा नदी और जमुना नदी। दोनों नदियां कहाँ मिल रही हैं? पावना से पूर्व गोलुंडो नामक स्थान पर मिल जाती हैं। जब ये दोनों नदियां मिल जाती हैं उसके बाद में इनकी दोनों की संयुक्त धारा, इधर से पद्मा इधर से जमुना, और इनकी संयुक्त धारा पद्मा के नाम से आगे बहती है, पद्मा के नाम से आगे बहती है। और पद्मा के नाम से आगे बहने के बाद फिर पुनः इसमें एक दूसरी नदी आती है जिसका नाम है मेघना नदी। क्या नाम है? ये मेघना नदी इसमें आकर के मिल जाती है। यहां पर नदी का नाम क्या है? मेघना। ये मेघना नदी मिल जाती है। इधर से पद्मा नदी, इधर से मेघना नदी, और इस जगह का नाम है चांदपुर। ये चांदपुर भी कहाँ है? तो बांग्लादेश में, बांग्लादेश। तो चांदपुर के निकट इसमें कौन कौन सी नदियां मिलती हैं? पद्मा नदी और मेघना। दोनों मिलने के बाद में फिर इनकी संयुक्त धारा कई वितरिकाओं में प्रवाहित हो जाती है, बट जाती है और अंत में जाकर के कहाँ गिर जाती है? तो ये बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है, बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है और डेल्टाई भाग का निर्माण करती है। कौन सी नदी की बात कर रहे हैं हम? गंगा नदी। इसके अलावा इस गंगा नदी में एक और दूसरी नदी है जो इसमें दूसरी नदी यहाँ से प्रवाहित होती है और जिसको हम बोलते हैं ये दामोदर नदी। कौन सी नदी है? दामोदर नदी। ये दामोदर नदी इसमें हुगली नदी में आकर के मिल जाती है और इस जिस स्थान पे मिलती है उसका नाम है बजबज। बज बज। तो बजबज के निकट आकर के इसमें कौन सी नदी मिल जाती है? दामोदर नदी आकर के मिल जाती है। तो मित्रों मैं आपको रिवीजन करवा देता हूं एक बार, मैं समझता हूं आपकी समझ में आ रहा होगा। सबसे पहले आपको याद रखना है, हम पढ़ रहे हैं गंगा नदी का अपवाह तंत्र। गंगा नदी का अपवाह तंत्र के अंतर्गत गंगा नदी प्लस उसकी सहायक नदियों को सम्मिलित किया जाता है। इसमें फर्स्ट नंबर पे सबसे इंपॉर्टेंट है, जो मेन है वो है गंगा नदी। तो हमने ए नंबर पे हेडिंग डाली गंगा नदी, और सबसे पहले इसका उद्गम। तो गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? गंगोत्री हिमनद। और गंगोत्री हिमनद कहाँ पर है? उत्तराखंड में। इस गंगोत्री हिमनद उत्तराखंड से गंगा नदी का उद्गम होता है। जब इसकी बात की जाए कि वास्तविकता में जो गंगा नदी है वो दो नदियों का मिश्रण है या दो नदियों का सम्मिलित रूप है। तो इसमें पहली बात, दो नदियां निकलती हैं, एक गंगा नदी के लिए भागीरथी नदी निकलती है और दूसरी अलकनंदा नदियां निकलती हैं। ये दोनों नदियां उत्तराखंड से निकलती हैं। तो भागीरथी और अलकनंदा, जब ये दोनों नदियां निकलने के बाद एक यहाँ जगह है जिसका नाम है देवप्रयाग, उत्तराखंड में। उत्तराखंड में देवप्रयाग नामक स्थान पर आकर दोनों मिल जाती हैं। जब ये नदियां दोनों आपस में मिल जाती हैं, उसके बाद जो इनकी संयुक्त धारा आगे बहती है उसे हम कहते हैं कौन सी नदी? गंगा नदी। तो मैं कह सकता हूं कि गंगा नदी किन किन का सम्मिलित रूप है, तो भागीरथी नदी और अलकनंदा नदियों का सम्मिलित रूप किसको बोला जाता है? गंगा नदी। और मुख्यतः गंगा नदी को जो जल की प्राप्ति होती है तो किससे होती है? वो गंगोत्री हिमनद से होती है। अब देखिए मित्रों आगे, ये हो गया भागीरथी और अलकनंदा नदियां। ये दोनों नदियां यहाँ पे देवप्रयाग नामक स्थान पर आकर के मिल जाती हैं उत्तराखंड में। फिर जब ये देवप्रयाग के बाद में गंगा नदी आगे प्रवाहित होती है और हरिद्वार के निकट मैदानी भाग में प्रवेश करती है। मैदानी भाग में प्रवेश करने के बाद जब आगे बढ़ती है तो इसमें यमुना नदी, और यमुना नदी कहाँ पर? प्रयाग नामक स्थान पर। और प्रयाग कहाँ पर है? इलाहाबाद में। इसमें यमुना नदी मिल जाती है। फिर उन्हें आगे बढ़ती है तो प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से निकलने वाली एक दूसरी नदी है जिसका नाम है सोन नदी, और प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से निकलने के बाद उत्तर की तरफ प्रवाहित होती है और ये यहाँ पर सोनपुर बिहार में जाकर के इसमें न दूसरी मिल जाती है। कौन सी नदी? सोन नदी। आपने सोनपुर बिहार का नाम तो सुना ही होगा। भारत का सबसे बड़ा जो पशु मेला भरता है वो कहाँ भरता है? ये सोनपुर बिहार में भरता है। तो सोनपुर नामक स्थान पर जाकर के सोन नदी इसमें मिल जाती है। नेक्स्ट जब आगे बहती है गंगा नदी, तो गंगा नदी आगे बहती है तो ये यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है फरक्का, और फरक्का नामक स्थान से ये दो भागों में बट जाती है। एक तो है जो हुगली नदी के नाम से इधर पश्चिम बंगाल में प्रवाहित होती है। कहाँ पर? पश्चिमी बंगाल में। पश्चिमी बंगाल किस नाम से? तो हुगली नदी के नाम से पश्चिम बंगाल में प्रवाहित होती है। और इसका दूसरा भाग इधर दक्षिण पूर्व की तरफ थोड़ा नीचे मुड़ते हुए और बांग्लादेश में प्रवेश कर जाता है। जब ये गंगा नदी बांग्लादेश में एंट्री एंट्री करती है, प्रवेश करती है, तो यहाँ पे इसका नाम परिवर्तित होकर के गंगा से क्या हो जाता है? पद्मा नदी हो जाता है। क्या कहते हैं इसको इसके बाद? पद्मा नदी। तो गंगा का नाम तो हो गया पद्मा नदी, कहाँ पे? बांग्लादेश में। इसके अलावा दूसरी नदी इधर से ब्रह्मपुत्र नदी आती है, भारत में असम अरुणाचल प्रदेश में प्रवाहित होने के बाद, और यहाँ तक इसको ब्रह्मपुत्र कहते हैं। जब ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम भी बदल के क्या हो जाता है? इसका नाम हो जाता है जमुना नदी। और गंगा का क्या हो गया? पद्मा नदी। ये दोनों नदियां यहाँ पे आके मिल जाती हैं और इस जगह का नाम है पावना से पूर्व गोलंडो। कहाँ पे मिल जाती हैं? इस गोलंडो में आकर के दोनों नदियां आपस में मिल जाती हैं। जब दोनों आपस में मिल जाती हैं उसके बाद इन दोनों की जो संयुक्त धारा है वो किस नाम से? पद्मा के नाम से आगे बहती है। और पद्मा के नाम से आगे बहती है। ये सब बात किसकी चल रही है? बांग्लादेश में। पद्मा के नाम से आगे बहती है और पुनः इसमें एक दूसरी नदी आकर के मिलती है जिसका नाम है मेघना नदी। ये मेघना नदी यहाँ पे आके मिलती है और जगह का नाम है चांदपुर। ये भी कहाँ है? बांग्लादेश में। इस चांदपुर नामक स्थान पे मेघना नदी आके मिल जाती है और उसके बाद इन दोनों की जो संयुक्त धारा है वो आगे मेघना के नाम से प्रवाहित होती है। वो आगे संयुक्त धारा मेघना के नाम से प्रवाहित होती है और अंत में जाकर के कहाँ मिल जाती है? वो भितरिकाओं में बट करके बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है। तो मित्रों ये कहानी थी गंगा नदी की। इसके अलावा गंगा में से जो पार्ट हो जाते हैं, इधर है हुगली नदी। हुगली नदी यह फरक्का के पास से इसमें से अलग प्रवाहित हो जाती है और हुगली नदी में आकर के मिलती है दामोदर नदी। दामोदर नदी जो छोटा नागपुर के पठार में बहती है, कहाँ पे बहती है? झारखंड में छोटा नागपुर पठार में। मैंने आपको बताया था जब प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश पढ़ा था कि दामोदर नदी छोटे नागपुर के पठार को दो भागों में डिवाइड कर देती है। उत्तरी भाग में हजारीबाग का पठार और दक्षिणी भाग में रांची का पठार कहलाता है। ये दामोदर नदी इधर से बहते हुए छोटा नागपुर पठार में, और यहाँ जगह है जिसका नाम है पश्चिमी बंगाल में बजबज, तो बजबज नामक स्थान पर आकर के हुगली नदी में मिल जाती है। और फिर ये हुगली नदी इधर पश्चिम बंगाल में बहते हुए ये भी कहाँ चली जाती है? ये भी बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है हुगली नदी। इस हुगली नदी पर पश्चिम बंगाल में यहाँ पे एक बंदरगाह बना हुआ है, जो कलकत्ता जो फोर्ट है, तो वो कलकत्ता फोर्ट कहाँ पर है? यहाँ पर बना हुआ है। कौन सा? कोलकाता, कोलकाता बंदरगाह है, बंदरगाह है। ये कोलकाता जो बंदरगाह है ये किस नदी पर स्थित है? तो मित्रों ये कौन सी नदी पर स्थित है? तो हुगली नदी पर स्थित है। ये हुगली नदी पर स्थित है। और इसे कोलकाता बंदरगाह को क्या कहा जाता है? इसे पूर्व का लंदन कहा जाता है। इसे पूर्व का लंदन कहा जाता है। तो पूर्व का लंदन किस बंदरगाह को कहा जाता है? तो पूर्व का लंदन कहा जाता है मित्रों कोलकाता बंदरगाह को पूर्व का लंदन कहा जाता है। और कोलकाता बंदरगाह किस नदी पर है? तो ये गंगा नदी की एक वितरिका है या गंगा नदी की एक शाखा है जो हुगली नदी पर स्थित है। इसके अलावा दूसरी, ये हुगली नदी को विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी कहा जाता है। कौन सी? तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि हुगली नदी को, हुगली नदी को क्या कहा जाता है? तो विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी, विश्वासघाती नदी कहा जाता है। हुगली नदी को विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी कहा जाता है। किस नदी को कहा जाता है? तो याद रखना है आपको, हुगली नदी को विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी कहा जाता है। इसके अलावा इसमें यहाँ पे दो परियोजनाएं संचालित हैं। यहाँ पे एक परियोजना है जो फरक्का नामक स्थान है। मैंने बताया फरक्का नामक स्थान से दो भागों में बढ़ जाती है, इधर की ओर जाती है वो पद्मा नदी और नीचे की ओर आती है वो हुगली नदी। तो ये जो फरक्का है, यहाँ पर एक परियोजना है जिसका नाम है फरक्का परियोजना। फरक्का परियोजना, ये फरक्का परियोजना कहाँ पर है? तो ये पश्चिमी बंगाल में है, और पश्चिमी बंगाल में कब? 1975 ईस्वी में, 1975 ईस्वी में ये फरक्का परियोजना प्रारंभ की गई थी। और जो फरक्का परियोजना प्रारंभ की गई थी इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था कि गर्मियों के दिनों में, ग्रीष्म ऋतु में इस जो हुगली नदी में जल की कमी हो जाती है, तो इस फरक्का परियोजना के माध्यम से गंगा नदी के जल को हुगली नदी में डाला जाएगा, ताकि इस कलकत्ता जो एयरपोर्ट है, जिसे हम पूर्व का लंदन कह रहे हैं, इस कलकत्ता एयरपोर्ट का संरक्षण और रखरखाव किया जा सके। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि फरक्का परियोजना जो पश्चिमी बंगाल में 1975 ईस्वी में स्थापित की गई, इस फरक्का परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है कि इस कोलकाता बंदरगाह के संरक्षण और रखरखाव के लिए जल उपलब्ध करवाना। तो मैं यहां लिख देता हूं इस परियोजना किस लिए बनाई गई, तो कोलकाता बंदरगाह के संरक्षण व रख रखाव रख रखाव के लिए जल उपलब्ध करवाना, उपलब्ध करवाना। किसके लिए? कोलकाता बंदरगाह के संरक्षण और रखरखाव के लिए जल उपलब्ध करवाने के लिए कौन सी परियोजना स्थापित की गई? तो फरक्का परियोजना। और फरक्का परियोजना कहाँ पर है? पश्चिमी बंगाल में फरक्का नामक स्थान पर है। और नदी पूछी जाए तो किस नदी पर है मित्रों? तो ये परियोजना है कौन सी नदी पर? गंगा नदी पर। इसके अलावा गंगा नदी पर एक दूसरी परियोजना और है जिसे बोलते हैं हम, कौन सी परियोजना है? तो वो है टिहरी बांध परियोजना। ये टिहरी बांध परियोजना है। और टिहरी गढ़वाल बांध कहाँ है बताओ? तो ये उत्तराखंड में है। ये टिहरी बांध परियोजना उत्तराखंड में, और इस टिहरी बांध परियोजना से 2400 मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है, विद्युत का उत्पादन होता है, उत्पादन होता है। कितने? 2400 मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है। टिहरी बांध पर स्थापित की गई है। और ये भी किस नदी पर है? गंगा नदी पर है। और ये टिहरी जल विद्युत के द्वारा संचालित है। किसके द्वारा? टिहरी जल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के द्वारा संचालित है। यह टिहरी जल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के द्वारा संचालित है। कौन सी परियोजना? टिहरी बांध परियोजना। और कितने मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है यहाँ पे? तो मित्रों 2400 मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है टिहरी बांध परियोजना से। ये भी कौन सी नदी पर स्थित है? तो ये भी गंगा नदी पर स्थित है। इसके अलावा याद रखना है कि ये जो हुगली नदी और ये मेघना नदी है जो है, ये जो डेल्टा है, यहाँ पे सबसे ज्यादा मात्रा में सुंदरी वृक्ष की अधिकता पाई जाती है। किस वृक्ष की अधिकता पाई जाती है? तो हुगली नदी और मेघना नदियों के जो बीच में सबसे मात्रा में सुंदरी वृक्ष की अधिकता पाई जाती है। और इन दोनों नदियों का जो डेल्टा है ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का माना जाता है। और यहाँ पे सुंदरी वृक्ष की अधिकता होने के कारण इस क्षेत्र को कहा जाता है सुंदरवन के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तो इस क्षेत्र को सुंदरवन के नाम से जाना जाता है। तो पश्चिमी बंगाल में एक सुंदरवन अभ्यारण्य भी है, राष्ट्रीय उद्यान भी है, सुंदरवन डेल्टा। तो मैं यहां लिख देता हूं इंपॉर्टेंट पॉइंट। कौन सी नदी? मेघना नदी, मेघना नदी व हुगली नदी, हुगली नदी का डेल्टा, डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। और किस नाम से जाना जाता है इसको? सुंदरवन डेल्टा। और सुंदरवन डेल्टा क्यों कहा जाता है मित्रों? कि यहां पर क्या मिलती है? यहां पर सुंदरी वृक्ष, सुंदरी वृक्ष की अधिकता पाई जाती है, अधिकता पाई जाती है। और जब यह सुंदरी वृक्ष की अधिकता पाई जाती है इसलिए इसको क्या कहा जाता है? सुंदरवन डेल्टा कहा जाता है। और ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, तो वो कौन सा है? सुंदरवन डेल्टा कहा जाता है। इसके अलावा ये जो गंगा नदी है, तो गंगा नदी भारत के कुल अपवाह तंत्र का अकेले अकेले 25% अपवाह तंत्र अगर बात की जाए तो गंगा नदी कवर करती है। भारत के कुल अपवाह तंत्र का गंगा नदी के अंतर्गत कितना आता है? तो लगभग 25% जो क्षेत्र है वो गंगा नदी के अपवाह तंत्र के अंतर्गत आता है। और गंगा नदी का जो अपवाह क्षेत्र है वो 8.61 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र कवर करती है। तो मैं इसको भी दोस्तों मैं यहाँ लिख देता हूँ कि भारत के कुल अपवाह तंत्र का, अपवाह तंत्र का, भारत के कुल अपवाह तंत्र का लगभग 25% भाग गंगा नदी के अंतर्गत आता है। और इसका कुल कितना है? तो इसका क्षेत्रफल है आठ पॉइंट इकसठ लाख वर्ग किलोमीटर है, वर्ग किलोमीटर। इसका जो अपवाह क्षेत्र है ये क्या है? अपवाह क्षेत्र। तो इसका जो अपवाह क्षेत्र है गंगा नदी का वो कितना है? आठ पॉइंट इकसठ लाख वर्ग किलोमीटर जो क्षेत्र है वो अकेला किसका है? गंगा नदी के अपवाह तंत्र का। इसके अलावा याद रखना है कि गंगा नदी की जो सहायक नदियां हैं, दो प्रकार से सहायक नदियां हैं, एक तो जो दाईं ओर से आकर के मिलती हैं वो, और दूसरी बाईं तरफ से आकर के मिलती हैं वो। तो मैंने आपको दाईं तरफ से आके बता दिया था। तो सहायक नदियां मैं आपको हेडिंग लिख देता हूं या ऊपर लिख देता हूं, यहां लिख देता हूं। तो एक तो दाईं तरफ से आने वाली सहायक नदियां जो दाईं ओर से आती हैं, दाईं का मतलब नीचे की साइड से, जो दाईं ओर से आकर के गंगा नदी मिलती है। तो मैंने सबसे पहले आपको कौन सी बताई बताऊं, तो मैं इसमें लिख देता हूं यमुना, यमुना नदी, दूसरी सोन नदी, तीसरी दामोदर नदी, दामोदर नदी। इसके अलावा और भी हैं जिनका नाम है जैसे पुनपुन, पुनपुन, एक दूसरी है जिनका नाम है टॉन्स। ये पुनपुन टॉन्स, ये सब दाईं तरफ से आकर के मिलती हैं। जबकि इसमें बाईं ओर से आकर के मिलने वाली नदियां कौन कौन सी हैं? तो जो बाईं तरफ से आकर के मिलती हैं वो है रामगंगा, दूसरी है गोमती, गोमती, फिर है घाघरा, फिर गंडक, उसके बाद कोसी और फिर महानंदा।
ये महानंदा, ये नदियां इसमें बाईं ओर से यानी ऊपर की तरफ से आकर के मिलती हैं। कौन कौन सी नदियां हैं तो ये आपको याद रखनी है। ये नदियां जो हैं रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी और महानंदा। जबकि इसमें दाईं ओर से आकर के मिलने वाली नदियां कौन सी हैं तो दाईं ओर से यमुना नदी, सोन नदी, दामोदर नदी और पुनपुन और टॉन्स नदियां, ये इसमें दाईं ओर से आकर के मिलती हैं, इसकी जो सहायक नदियां हैं। तो मित्रों ये हो गई अपन की गंगा नदी। अभी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक मिनट, और फिर नेक्स्ट हम पढ़ेंगे गंगा की सहायक नदियां। तब तक आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब नेक्स्ट हेडिंग लिखोगे आप, गंगा नदी में बाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियां। कहां से? गंगा नदी में दो प्रकार की नदियां आकर मिलती हैं, एक दाईं तरफ से और दूसरी बाईं तरफ से। तो फर्स्ट हेडिंग लिखो आप, गंगा नदी में बाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियां। तो बाईं ओर से कौन कौन सी नदियां हैं जो गंगा नदी में आकर के मिलती हैं? तो सबसे पहले नदी देखो, गंगा नदी में बाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियां, तो सबसे पहले रामगंगा, फिर गोमती नदी, फिर घाघरा नदी, ये शारदा नदी घाघरा की सहायक नदी है, फिर गंडक नदी, उसके बाद कोसी और सबसे लास्ट में है महानंदा नदी। ये नदियां कौन सी हैं? तो गंगा नदी में बाईं ओर से आकर के मिलती हैं। देखो जैसे ये गंगा नदी प्रवाहित हो रही है, ये गंगा नदी है। अब इस गंगा नदी में दो तरफ से आती है, एक तो ये हो गया इस प्रकार से, तो ये तो इनका कौन सा भाग हो गया, ये बायां भाग हो गया, बायां भाग हो गया। और इधर से जो नदियां आके मिलेंगी तो ये कौन सा हो गया इनका, तो ये हो जाएगा दायां भाग। तो यानी इधर की जो बाईं ओर की जो नदियां हैं वो उनको हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले नदी है, इधर ध्यान दो आप बोर्ड की तरफ, सबसे फर्स्ट नदी है गंगा नदी की जो सहायक नदी है जो बाईं ओर से, वो है रामगंगा नदी। और रामगंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो इसका उद्गम होता है नैनीताल से। नैनीताल कहाँ पे मित्रों? मैंने आपको जब हिल स्टेशन बताए थे उनके दौरान मैंने बताया था नैनीताल, धर्मशाला, मंसूरी, रानीखेत, ये सब मध्य हिमालय के अंतर्गत बताए थे। आपको याद हो तो लघु हिमालय में, मध्य हिमालय का है या लघु हिमालय या हिमाचल हिमालय, उसके अंतर्गत बताए थे। तो नैनीताल है उत्तराखंड में, तो ये उन्हीं नैनीताल के समीप मुख्य हिमालय श्रेणी की दक्षिणी भाग से निकलती है। कहां से निकलती है? नैनीताल में मुख्य हिमालय की जो दक्षिणी श्रेणी है वहां से निकलती है। कौन सी नदी? रामगंगा नदी। और रामगंगा नदी कहां पर आकर के? तो कन्नौज। कन्नौज आपने बहुत सुना होगा, हिस्ट्री अगर आपने पढ़ी होगी तो कन्नौज का त्रिपक्षीय जो संघर्ष हुआ प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूटों के मध्य में, तो वो ही कन्नौज है ये जो उत्तर प्रदेश में। तो कन्नौज के निकट आकर के गंगा नदी में मिल जाती है। यानी निकलती कहां से? नैनीताल के समीप से और मुख्य हिमालय की श्रेणी की दक्षिणी भाग से। तो नैनीताल उत्तराखंड और कन्नौज उत्तर प्रदेश, यानी दो राज्यों में बहती है ये, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश दोनों राज्यों में छह सौ छियानवे किलोमीटर प्रवाहित होती है। और छह सौ छियानवे किलोमीटर बहने के बाद किस में मिल जाती है? ये गंगा नदी में मिल जाती है। कौन सी नदी? रामगंगा नदी। और इसकी जो सहायक नदी है वो कौन सी है? तो खोन नदी इसकी प्रमुख सहायक नदी है। बस दो तीन पॉइंट आपको याद रखने थे। पहली बात तो रामगंगा नदी किधर से है? तो गंगा नदी में बाईं ओर से आके मिलती है। उद्गम कहाँ से होता है? तो नैनीताल के समीप मुख्य हिमालय के दक्षिणी भाग से होता है। और समाप्त कहाँ पे हो जाती है? तो कन्नौज में। कन्नौज के निकट कौन सी नदी में आके मिल जाती है? तो कन्नौज के निकट गंगा नदी में आकर के मिल जाती है छह सौ छियानवे किलोमीटर बहने के बाद। कौन सी नदी? रामगंगा नदी। सेकंड नंबर पे मित्रों आप पढ़ोगे गोमती नदी। और गोमती नदी का उद्गम कहां से होता है? पीलीभीत जिला है। और पीलीभीत जिला कहां पर है? तो उत्तर प्रदेश का जो जिला है उस उत्तर प्रदेश में पीलीभीत जिले से उद्गम होता है। कौन सी नदी? गोमती नदी। और गोमती नदी कहां तक जाती है? तो लखनऊ और जौनपुर, ये जो दोनों शहर हैं, लखनऊ कहां पर है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ। तो लखनऊ और जौनपुर दोनों शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो इस गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। और ये जौनपुर के निकट गंगा नदी में जाकर के मिल जाती है। कौन सी नदी? गोमती नदी। याद हो गया होगा। उद्गम कहां से होता है? तो पीलीभीत जिला। और पीलीभीत जिला मित्रों है कहां पे? तो पीलीभीत जिला है उत्तर प्रदेश में। और दो शहर इसके किनारे बसे हुए हैं, यानी उनके किनारे से निकलती है। तो लखनऊ और जौनपुर जो शहर हैं उत्तर प्रदेश के, दोनों किसके किनारे बसे हुए हैं? गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। और लास्ट में कहां पर? तो जौनपुर के निकट आकर के, जौनपुर कहां पर है? उत्तर प्रदेश में। किस नदी में मिल जाती है? तो जौनपुर के निकट आकर गोमती नदी गंगा नदी में आकर के मिल जाती है। इसके बाद नेक्स्ट थर्ड नंबर पर याद रखना आपको घाघरा नदी। घाघरा नदी नाम ही ऐसा है कि एक बार में याद हो गया होगा, घूमर नृत्य आपने पढ़ा होगा तो उसके अंतर्गत या सुना होगा गाना, तो उसमें आता है घाघरा, घूमेरी घूमेरी मारा घाघरा। तो घाघरा जो नदी है, उद्गम इसका म्यपसा तुंग हिमानी हिमनद है, एक हिमनद है जिसका नाम है म्यपसा तुंग, और ये कहां पर है? तकलाकोट के निकट है, और तकलाकोट है नेपाल में। कौन सी नदी? घाघरा नदी का उद्गम कहां से होता है? नेपाल से होता है। और तकलाकोट के निकट हिमनद कौन सा है? तो म्यपसा तुंग हिमानी हिमनद या म्यपसा तुंग हिमनद से तकलाकोट के निकट से नेपाल से इसका उद्गम होता है। कौन सी नदी का? घाघरा नदी का उद्गम होता है। और घाघरा नदी कहाँ पर समाप्त हो जाती है? सारण तथा बलिया जिले है। और सारण और बलिया कहाँ पर है? ये उत्तर प्रदेश में। तो सारण जिला, सारनपुर आपने नाम सुना होगा, सारण तथा बलिया जिले की सीमा पर गंगा नदी में मिल जाती है। कौन सी नदी? घाघरा नदी। इसकी लंबाई कितनी है? तो 1080 किलोमीटर लंबाई है घाघरा नदी की। समाप्त क्या पे हो जाती है? तो सारण और बलिया जिले में आके गंगा नदी में मिल जाती है। उद्गम कहाँ से हुआ? म्यपसा तुंग हिमानी हिमनद तकलाकोट के पास में नेपाल से होता है। और 1080 किलोमीटर बहने के बाद किसमें मिल जाती है? गंगा नदी में आकर के मिल जाती है। इसके अलावा शिवालिक को पार करते समय शीश पानी नामक 180 मीटर गहरे खड्डे का निर्माण करती है। यानी ऊपर से जब प्रवाहित होती है, ऊपर से बहती है, तो 180 मीटर गहरे खड्डे का निर्माण करती है, और जिसका नाम क्या है? शीश पानी। किस नाम का? शीश पानी नाम के गहरे खड्डे का निर्माण करती है। और कितना मीटर गहरा है ये? 180 मीटर गहरे खड्डे का निर्माण करती है। तो वो कौन सी नदी है? घाघरा नदी है। इसके अलावा इसकी सहायक नदियां छोटी गंगा और एक हो जाएगी शारदा नदी। छोटी गंगा और शारदा नदी। ये छोटी गंगा और शारदा नदी किसकी सहायक नदियां हैं? ये घाघरा नदी की सहायक नदियां हैं। इसके अलावा नेक्स्ट है शारदा नदी। शारदा नदी को काली गंगा भी कहा जाता है। इसका उद्गम मिलान हिमनद से होता है और मिलान हिमनद कुमायूं हिमालय में स्थित है। तो कुमायूं हिमालय में स्थित मिलान हिमनद से किसका उद्गम होता है? शारदा या हम कह सकते हैं काली गंगा नदी का उद्गम होता है। इसके अलावा ये समाप्त कहाँ पे होती है? तो बहराम घाट है, और बहराम घाट जो उत्तर प्रदेश में है, तो बहराम घाट के निकट आकर के किस नदी में मिल जाती है? तो ये घग्गर नदी में जाके मिलती है। और घग्गर नदी अपना जल कहाँ ले जाती है? गंगा नदी में ले जाती है। इसका कहने का मतलब ये डायरेक्ट अपना जल गंगा नदी में नहीं ले जाती, ये घग्गर के माध्यम से अपना जल कहाँ पहुंचा देती है? तो गंगा नदी में पहुंचा देती है। कौन सी नदी? शारदा नदी या हम कह सकते हैं काली गंगा नदी। याद रह जाएगा। उद्गम कहाँ से होता है? मिलान हिमनद से होता है। मिलान हिमनद है कहाँ पे? तो कुमायूं हिमालय में। इसके अलावा इसकी लंबाई 602 किलोमीटर प्रवाहित होती है और इसकी सहायक नदियां सरमा, लिसार, सरयू, पूर्वी रामगंगा और चौकिया। आपने नाम सुना होगा सरयू नदी। तो सरयू नदी के तीर पे कैसे है? तुलसीदास, चंदन घिसे तुलसीदास, तिलक करे रघुवीर। तो वो लाइन, वो ये सरयू नदी यही है। इस सरयू नदी को पूर्वी रामगंगा भी कहा जाता है। और नेक्स्ट है चौकिया नदी। तो कौन कौन सी है? सरमा, लिसार, सरयू, पूर्वी रामगंगा और चौकिया। ये नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये नदियाँ हैं, इसे शारदा नदी की सहायक नदियाँ हैं। और नेक्स्ट फाइव नंबर पे या ई नंबर पर आता है गंडक नदी। और गंडक नदी का उद्गम होता है नेपाल से। इसका समाप्त कहाँ पे होती है? तो पटना के समीप गंगा नदी में मिल जाती है। नेपाल में उद्गम होता है गंडक नदी का, और नेपाल में बहने के बाद बिहार में आती है, और बिहार के बाद जो राजधानी है पटना, या पटना के समीप ये किस में आके मिल जाती है? गंगा नदी में मिल जाती है। और इसकी लंबाई है भारत में 424 किलोमीटर प्रवाहित होती है। कौन सी नदी? गंडक नदी। भारत में कितनी बहती है? 424 किलोमीटर। और नेपाल में शालिग्राम व मंदान मैदानी भाग में इसको नारायणी कहा जाता है। नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? शालिग्राम नदी। और जब वो मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो वहां इसको नारायणी नदी के नाम से जाना जाता है। शालिग्राम नदी क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें छोटे छोटे कैल्शियम कार्बोनेट के कंकड़ पाए जाते हैं। जो पत्थर पाए जाते हैं वो कंकड़ पाए जाते हैं, उनको वहां की लोकल भाषा में शालिग्राम कहते हैं। उनके लिए इसको किसके नाम से भी जाना जाता है? शालिग्राम नदी। और मैदानी भाग में नारायणी नदी कहा जाता है। किस नदी को? गंडक नदी को कहा जाता है। और इसकी सहायक नदी है काली गंडक और त्रिशूल गंगा। तो काली गंडक और त्रिशूल गंगा किसकी सहायक नदी है? गंडक नदी की सहायक नदी है। और लास्ट में आता है कोसी नदी। कोसी नदी का उद्गम होता है गोसाई थान चोटी से। और गोसाई थान चोटी कहाँ पर है? तिब्बत से होता है। समाप्त कहाँ होती है? तो कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में मिल जाती है। ये कारागोला बिहार में, कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में मिल जाती है। तो कौन सी नदी है? कोसी नदी। और कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? तो बिहार का शोक कहा जाता है, शोक कहते हैं। और बिहार का शोक क्यों कहते हैं? क्योंकि बिहार का शोक, इसमें क्या बाढ़ आ जाती है, और बाढ़ के कारण इसको बिहार का शोक किसको माना जाता है? कोसी नदी को। और समाप्त कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में मिल जाती है। और लंबाई कितनी है इसकी मित्रों? तो 730 किलोमीटर ये लंबाई है। कौन सी नदी की? कोसी नदी की। और सबसे लास्ट में आती है महानंदा नदी। उद्गम जिसका कहाँ से होता है? नेपाल से होता है। और भारत में प्रवेश किशनगंज बिहार में प्रवेश करती है। उद्गम नेपाल से होता है और भारत में प्रवेश किशनगंज बिहार में करती है। समाप्त पश्चिम बंगाल और बिहार की सीमा पर इंगराज बाजार है, ये इंगराज बाजार के पास गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये आपको याद रखनी थी गंगा नदी की सहायक नदियां जो बाईं ओर से आकर के गंगा नदी में मिलती हैं। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, तो उससे क्या है आप इसको बाद में भी रिपीट कर सकते हो। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं साइड में हो जाता हूँ।
तो मित्रों ये थी गंगा नदी में बाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियां। नेक्स्ट क्लास में हम अध्ययन करेंगे गंगा नदी में दाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियों के बारे में। एक बार आपने स्क्रीनशॉट ले लिया हो तो मैं इसका रिवीजन करवा देता हूँ तो आपको और अच्छे से याद हो जाएगा। मैं समझता हूँ आपने ले लिया होगा। तो ये आप हेडिंग सबसे पहले थी गंगा नदी में कौन सी तरफ से, तो बाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियां। फर्स्ट नदी कौन सी थी? रामगंगा नदी। उद्गम कहां से होता है? तो नैनीताल के समीप मुख्य हिमालय के दक्षिणी श्रेणी से होता है। रामगंगा का कहां से होता है? नैनीताल में मुख्य हिमालय की दक्षिणी श्रेणी से होता है। समाप्त कहां पे होती है? तो कन्नौज के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। और कितनी लंबाई है इसकी? तो छह सौ छियानवे किलोमीटर। और सहायक नदी कौन सी है? तो खोन नदी इसकी प्रमुख सहायक नदी है। कौन सी नदी की बात कर रहे थे हम? रामगंगा नदी की। इसके अलावा सेकंड नंबर पर है गोमती नदी। और मित्रों गोमती नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो पीलीभीत जिला उत्तर प्रदेश से। कहाँ से होता है गोमती नदी का उद्गम? पीलीभीत जिला उत्तर प्रदेश से। और कौन कौन से शहर बसे हुए हैं? तो लखनऊ और जौनपुर शहर किस नदी के स्थित हैं? तो गोमती नदी। और समाप्त कहाँ हो जाती है? तो जौनपुर के निकट गंगा नदी में मिल जाती है। बस इसमें आपको दो पॉइंट याद रखने हैं कि लखनऊ शहर और जौनपुर शहर दोनों किस नदी के किनारे बसे हुए हैं? तो वो गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। और गंगा नदी में कहाँ मिलती है? तो जौनपुर के निकट। नेक्स्ट थर्ड नंबर पर है घाघरा नदी। इसका उद्गम मियप्सा तुंग हिमानी हिमनद है और तकलाकोट के निकट है नेपाल में, यहाँ से होता है। और समाप्त कहाँ हो जाती है? तो सारण और बलिया जिले की सीमा पर गंगा नदी में मिल जाती है। इसके अलावा शिवालिक को पार करने के बाद शीश पानी नामक 180 मीटर गहरे खड्डे का निर्माण करती है। तो वो कौन सी नदी है? घाघरा नदी। और लंबाई कितनी है मित्रों? 1080 किलोमीटर है। और सहायक नदी कौन सी है? तो छोटी गंगा और शारदा नदी इसकी सहायक नदी है। नेक्स्ट है शारदा नदी। और शारदा नदी को और किस नाम से जाना जाता है? काली गंगा के नाम से जाना जाता है। और उद्गम कहाँ से होता है? तो मिलान हिमनद से होता है। और मिलान हिमनद कहाँ पर है? तो कुमायूं हिमालय में। इसके अलावा समाप्त कहाँ पे होती है? तो बहराम घाट के पास ये घाघरा नदी मिल जाती है। इसकी लंबाई 602 किलोमीटर है। इसकी सहायक नदियाँ सरमा, लिसार, सरयू और पूर्वी रामगंगा और चौकिया इसकी सहायक नदियाँ। कौन सी नदी की सहायक नदियाँ ये? तो शारदा नदी की सहायक नदियाँ। नेक्स्ट आती है फाइव नंबर पे गंडक नदी। और गंडक नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो नेपाल से होता है। और समाप्त कहाँ पे होती है? तो पटना में। उद्गम नेपाल से और समाप्त पटना में हो जाती है। इसकी लंबाई कितनी है भारत में? तो 425 किलोमीटर भारत में प्रवाहित होती है। और इसके बाद नेपाल में इसको किस नाम से जाना जाता है? शालिग्राम नदी। मैदानी भाग में इसको नारायणी नदी के नाम से जाना जाता है। और शालिग्राम नदी क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें छोटे छोटे कैल्शियम कार्बोनेट के पिंड पाए जाते हैं और उन कार्बोनेट के पिंडों, उन पत्थर के टुकड़ों की वजह से इसको क्या कहा जाता है? शालिग्राम नदी कहा जाता है। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो काली गंडक और त्रिशूल गंगा इसकी सहायक नदियाँ। कौन सी नदी की? गंडक नदी की सहायक नदियाँ। इसके अलावा नेक्स्ट आती है कोसी नदी। और कोसी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? गोसाई थान चोटी। और मित्रों गोसाई थान चोटी कहाँ पर है? तिब्बत से होता है। और समाप्त कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में मिल जाती है। कहाँ पर? कारागोला के दक्षिण पश्चिम में गंगा नदी में। इसके अलावा लास्ट इसकी लंबाई कितनी थी? 730 किलोमीटर। और बिहार का शोक किसे कहा जाता है? कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, क्योंकि इसमें अक्सर बाढ़ आती रहती है, इसलिए बिहार का शोक। और सबसे लास्ट में महानंदा नदी, इसका उद्गम नेपाल से होता है और भारत में प्रवेश किशनगंज बिहार में प्रवेश करती है और समाप्त पश्चिम बंगाल और बिहार की सीमा पर इंगराज बाजार के पास ये किसमें मिल जाती है? तो ये गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये हो गई मित्रों आपकी गंगा नदी में मिलने वाली, बाईं ओर से आकर मिलने वाली सहायक नदियाँ। और नेक्स्ट आप हेडिंग।